हेलो एविवन वेल्कम बैक तो आवर यूट्यूब चैनल तो आज की व्लोग में मैं इस पार्ट को क्लीन करने वाले हूं इस पोर्शन को उसके लिए मिहां पर जो भी आसपार जो पेघरअगे हूं इस पहले मैं हटा देती हूं थोड़ा स्पेस बना लेती हूं ताकि मैं बैटने और सामान को निकालने के लिए जगब हो जाएव और यहांससे जैसे दोर मेट पड़ा हुआ था उसको अटा दिया है पानी की बोतर में थोड़ा सा पानी था उसको केमपर में निकाल दिया है और अब यहां बैटने के लिए ज़ड़ू बड़ू सब सामने खटे कर लेते हूं ताकि मुझे बार-बार खड़ा नहीं होना पड़ेगा और यह मैं सारे सामनों को निकाल लेते हूं एक बर्स पूरे इस अलमारी को खाली कर लेते हूं यह चोटी सी है यहां अचार था जो ममी ने मुझे दिया था तो उसको मैं चेक कर रही थी क्योंकि पहले लाई-लाई थी उसके कुछ दिन बाद ही इसमें उपर-उपर जो मतलब दूबा नहीं रता है ना वस अचार में लग गई थी तो बस उसको चेक कर रही थी कहीं दोबारा तो नहीं लग गया है क्योंकि ममी को पूछा था मैंने ममी मन कि इसमें उपर जो डूबा नहीं है न उन अचार के पीजों पर फफून लग गई है तो क्या करें तो ममी ने बताया था वही ट्रिक मैंने यूज की तो बस चेक कर ली थी क्योंकि बार-बार इसको निकालना भी नहीं होता बहुत अंदर रखती हूं ताकि मनतवे के जूटे- बूटे हाथ ना लगें तो बस निकाला तो मैं चेक करने लग गई और बस यहां से अंदर से जहड़ू सो क्लीन करके इसको साफ कर लेती हूं और वैसे तो मैं इसमें चौक लगाती थी जो कॉक्रोज चौक होता है चैटी और कॉक्रोज से बचाने के लिए क्योंकि नीचे नाइल थोड़ा ज़्यादा डाल दिया है कॉंटिटी में उसे क्या स्मेल रहेगा तो इसमें कीडे मकोडे बिल्कुल भी नहीं आएंगे और मैं इन सब सामानों को फिर से सेट करके जमा देती हूं यह क्या है मेरे कप ग्लास रखे हुए हैं जो मेरी डेली यूज नहीं होते हैं तो इनको मैं बहुत कम यूज करती हूं जैसे जूस या कुछ यह और यह कप कुछ निकले हुए तो उनको भी मैं इसमें रख देती हूं क्योंकि बहार वैसे भी जगे नहीं होता है इतना रखने करने के लिए और बहार रखे रहेंगे तो गंदी भी हो जाते हैं इसमें क्या मैं अपने फोल्ड हो गया है तो यह मजबूत से हो जाता है इसी में मैं सामानों को रख दो एक रैक का सा काम करते हैं फिर यह जैसे मतलब स्लाइट करके आगे सरका और फिर इसमें सब सामन ले सकते हैं या फिर क्या होता है कि पूरे बॉक्स को निकालके नीचे रख लो और अराम से तो मतलब ऐसा नहीं होता कि एक-एक सामन इसमें रखती हूं तो वो क्या मतलब इसमें अंदर जहांक के देखना पड़ता है कुछ मिलता है कुछ महीं मिलता है टाइम से तो इसमें क्या स्लाइट करके बाहर निकालो और फटाक से अपना जो सामन चाहिए वो निकालो और फ कि और चावल को मैं एक बॉक्स में रखने वाले हूं ताकि क्या होता है कि दालों को डूंडने के लिए दर उदर डूंडना पड़ता है मिलती भी नहीं कभी-कभी कि यह बस इनको ऐसी तरह में साइट करके रख देती हूं कि अ कि मंतव कैसापस मैं बनाती रहंगे कि में वाले चीजों कर रहे हूं मनतव के अधुर के युज सब्सक्राइब और कुछ ऐसी कर कि उस में पाउडर है उसका और सूप इसका एंट तो आसी चीजों को यह फोटा है बनाना भी होता ऐनके के देख सकते हैं कि यह बनाएं कि भबनाैन Ragman और ये समन सेट होगी अब यह मसाले वाले पांस थें पैकेट थी जो उनको मैं किचिन की पास मनलत उससटा जहां मासालों को सेट करके रखोंगी यहां मैं इतना ही सामन रखने वाली हो नीचे की इतना नहीं है नीचे की सामन अलमारी में सामन क्योंकि उसमें वैसे चोटे-मोटे किचिन का जो है जैसे यह जग घरम पानी के लिए होता है सर्दियों में लेकिन अब मैं इसको यूज पॉल्थिन में बांध कर रख दिया क्या होता है कि इसको वैसे ही रख दें तो कीडे मकोडे अंदर चले जाते हैं या कॉक्रोज बहुत है इतना आज अब नहीं निकले हैं लेकिन बहुत हो जाते हैं कभी-कभी और जैसे लिए कि नमक और मैदे शुजी का पैकटे रखा हु होंगी तो फिर अपन दूना भी नहीं पड़ेगा तो इसलिए मैं इदर सिफ डालों को चाबल कों और मैकरो नि पास्टा जैसी चीजों को और ओयल वगेरा है इनए को रखुंगी मसालों को और बेसन मैदा जैसी चीजों को मैं दूसी अल्मारिक में रखुंगी तर मैं इ क्योंकि बारिस का मौसम हो गया है या रोज बारिस पड़ रही है और चीटी कॉक्रोज और यहां पर जैसे नीचे का पोर्शन है तो पानी वाले कीड़े जो होते हैं वह भी आ जाते हैं कभी-कभी गेट के नीचे से हो गया बात्रूम में से कीड़े मकोड के लिए यह वाली और यह थोड़ी इसकी जो चौकट थी ना यह भी थोड़ी गंदी सी हो रही थी तो इनको भी मैं पोच्छे की हल्प से क्लीन कर लेती हूं तो गंदी सी महल सा लग रहा था गिली कपरे से फटा-फट पुच रहा है और क्यूंकि फिनाइल वाले पानी का पोच्छा है तो चौकटों को भी साफ कर देता कि कोई भी जगे ऐसी ना बचे जहां कीड़े मकोड को जाने के लिए जगे मिल जाए ताकि सब जगे से स्मेल सी रहे हलकी हलकी तो कीड़े मकोड अंदर गुसी नहीं पाएं अब नमक और मैदा जैसी सूजी और इन सब चीजों को मैं अलग रखने वाली हूं कि यह बॉक्स में इसके लिए इस्तमाल करती थी अब मैं इसमें जग और यह जो है इनको मैं इसमें रखने वाली हूं ताकि कभी जरूद पढ़े तो स्लाइट करगे फिर बाहर निकालों करने के ले लो त对किटा कुक्ति बहुत फराच में जगते हैं चैसा नीचे से कुछ सामान करने का भी वह नहीं रहता है और है समय सामान छाए तो मिल भी जता इस कि यह जैसे ब्रेड सेखने वाला है और यह क्रॉश करने वाला है गुंजिया बनाने वाली मशीन सी है तो यह मेरे रेगुलर काम नहीं आते तो छोटी मोटी चीजों को मैं इस तरह इसमें डाल दूंगे और यह सौपी से मैंने वह मंगाया थी पैकेट को जैसे हम लोग किसी डबा वबा नहीं होता तो पैकेट को अकीडे मकोडे जाने से पने जा नहीं पाएं उसके लिए यह पैक करने के लिए चिम्टी सी थी तो मुझे बहुत यूज हो रही है या जैसे कभी-कभी डबा इतना नहीं हो पाता है तो पैकेट में ही में सामानों को जैसे कुछ मैदा है बेसन है इनको मैं पैकेटों में लेके पैकेटों कभी-कभी उपर भी रह जाता है तो क्या कुछी दार उदर नहीं रखना पड़ता है और उसको क्या है उसको पैक करके इंचिम्टियों को यूज करक उसको उपर से लगाते हो तो कीड़े मकोड़े भी नहीं जाते हैं, वो एय टाइट भी रहती हैं. अधियर मकोड़े में जाते हैं, वो एक अजब हैं. कर 我 nuky Do कर गर देते हो तो अन्साइच को भी मिम्छ्थ कर देते हूं जगे है तो या थोड़ा मैंने इसको नीचे इसके नीचे कुछा देता हूं पहले यह पेक कवर सहीँ जिसको मैं बिच अब बच्यास लीफ ताकि यह उपर नीचे ऊबर खाबर सी हो रखी है ना आटा जाता है तो इसको मैं एक वल कर देती हूं ताकि यह पॉल्टिन एक दूसरे को उपर से सरक के नीचे ना दे और यह कुछ मेरे जब प्रसाद या कुछ में खाना पीने बनाती हूं तो अंटी को देने करने के लिए दोना दोना और मतलब डिस्पोजल है इसमें प्लेट है डिस्पोजल वाला ग्लास डिस्पोजल हमने इनको कर लिए कि मैंने के यह वह बहुंद से लتي लिए के लिए जाए जे आप कर देती हों तो और पूरा इस लेप को भी कलीन करें के जाए लांने मी लेख है नेर्छ सब्सक्राइब जरू कि यह सब क्लीन हो चुका है तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में अच्छा लगे तो लाइक किजिए कर सेर किजिए कर सब्सक्राइब जरू किजिए